Hello friends, UK knitting में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, girls sweater, baby sweater, gents sweater, cap आदि में बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने सिक्स के मल्टीपल में फंदे डाले हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डाले। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेने। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से देखिए पैटर्न की फर्स्ट रो। फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, दो फंदे उल्टे बुन लेने हैं, धागा पीछे करेंगे। अब चार फंदों को हम ट्विस्ट करेंगे, पीछे के दो फंदे आगे लाएंगे इस तरीके से। आगे के दो फंदे हमने फ्रंट साइड की तरफ से पीछे ले जाने हैं, इस तरीके से हमने इन चार फंदों को ट्विस्ट कर लेना है। अब इन फंदों को हम एक एक करके सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन और चार। फिर धागा अपनी साइड। इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब नेक्स्ट हमने चार फंदों को ट्विस्ट करना है। बैक साइड की तरफ से पीछे के दो फंदे आगे लाएंगे राइट नीडल में, आगे के फंदे फ्रंट साइड की तरफ से पीछे ले जाएंगे लेफ्ट नीडल में। अब इन चार फंदों को ट्विस्ट कर ले, ट्विस्ट करके ऐसे लेफ्ट नीडल में शिफ्ट कर देंगे और फिर एक एक करके सीधा बुन लेंगे। फिर लास्ट में हमने दो फंदे उल्टे बुन लेने, एक, दो, लास्ट का फंदा सीधा बुन लेंगे। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो, धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमने तीन फंदे एक साथ बुनने, एक, दो, और तीन। इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनसे तीन फंदे बना लेंगे। तो देखिए, एक सिलाई में धागा लपेटेंगे दो, फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे तीन। तीन फंदों को हमने एक साथ बुना और तीन फंदे बनाए। फिर नेक्स्ट हमने एक फंदा उल्टा बुन लेना है, ये देखिए। फिर धागा पीछे करेंगे, इन्हीं छह फंदों का प्रोसेस आगे रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे, एक, दो, फिर धागा अपनी साइड। अब नेक्स्ट हमने तीन फंदे एक साथ बुनने और तीन के तीन फंदे बना लेने। एक, सिलाई में धागा लपेटा दो, फिर बुन के तीन, ये देखिए, और एक फंदा उल्टा बुनेंगे। लास्ट में हमने दो फंदे सीधे बुन लेने हैं और लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। थर्ड रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं दो सिलाइयों का पैटर्न बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.